हेलो एवरीवन, हेलो प्यारे बच्चों, अगले चार मिनट में आप चार मार्क्स अचीव कर सकते हैं। अब जैसे ही बच्चे इस कांस्टेंट वेलोसिटी को देखते हैं, हेलो एवरीवन, हेलो प्यारे बच्चों, क्या हाल चाल। तो आज हम लोग सॉल्व करेंगे एक NEET 2008 का सवाल, और यहाँ पे एक मिस्टेक होती है बच्चों से, वो मिस्टेक आपकी दूर करूंगा और आपको बढ़िया सा कंसेप्ट सिखाऊंगा। देखिए क्या कह रहा है, अगले चार मिनट में आप चार मार्क्स अचीव कर सकते हैं, इंश्योर कर सकते हैं फॉर योर NEET. तो क्वेश्चन पढ़ते हैं। क्वेश्चन है, sand is being dropped on a conveyor belt at the rate of m kg per second. Her second m kg drop कर दिया जाता है। The force necessary to keep the belt moving with a constant velocity of v meter per second will be. कितना फोर्स चाहिए होगा for this constant velocity v। अब जैसे ही बच्चे इस कांस्टेंट वेलोसिटी को देखते हैं, उनके मन में ये ख्याल आता है कि कांस्टेंट वेलोसिटी मतलब जीरो एक्सेलरेशन है ना, और फोर्स निकालना है तो फोर्स बराबर आप ma लगा देते हो, a की वैल्यू जीरो कर देते हो तो फोर्स भी जो है जीरो आ जाता है, और एग्जामिनर भी बहुत स्मार्ट है, उसने भी जीरो ऑप्शन आपको दे रखा है। लेकिन ये तरीका गलत है। F बराबर ma तब लगाया जाता है जब मास कांस्टेंट हो। जब मास कैसा हो, कांस्टेंट हो। यहां पे मास कांस्टेंट नहीं है, यहां पे बल्कि वेलोसिटी कांस्टेंट है, मास तो लगातार चेंज हो रहा है। देखिए m kg पर सेकेंड, यानी कि हर सेकेंड m मास ऐड होता जा रहा है। एक सेकेंड में m हो गया, दूसरे सेकेंड में 2m हो जाएगा, तीसरे में 3m हो जाएगा, इस तरीके से मास चेंज हो रहा है। तो सर जब मास चेंज हो रहा है तो F बराबर ma नहीं लगा सकते क्या? नहीं लगा सकते बेटा, F बराबर ma नहीं लगा सकते, नहीं लगा सकते। तो क्या लगाएंगे सर? तो बेटा दूसरा फॉर्मूला है F बराबर V dm divided by dt, आप ये लगाएंगे, ठीक है, V dm divided by dt। कहां से आता है आपको पता है क्या? देखो फोर्स होता है change, rate of change of momentum बेटा, dp divided by dt। उसके बाद आप क्या करते हो, फोर्स बराबर d by dt, momentum को लिख लेते हो mv, ठीक है, मोमेंटम को क्या लिखते हो आप, mv। अब यहां पे डिफरेंशिएशन का uv वाला फॉर्मूला लग जाता है। तो पहले मान लो m को कांस्टेंट लिया तो dv by dt plus v को कांस्टेंट लिया dm by dt, ठीक है। तो यहां से आता है मामला कि अगर भाई मास कांस्टेंट ना हो, वेलोसिटी कांस्टेंट हो, तो वेलोसिटी कांस्टेंट होने से ये जीरो हो जाता है और बचता है v dm by dt। तो ये तो मैंने आपको डेरिवेशन सा एक्सप्लेनेशन दे दिया, बट आपको याद रखना है कि जब भी मास चेंज हो रहा हो आप लगाएंगे v dm by dt। तो देखते हैं आंसर क्या आता है। तो फोर्स बराबर v तो v हो गया है ना, वेलोसिटी तो वेलोसिटी है, dm by dt यानी कि rate of change of mass, वही तो m गिवन है kg पर सेकंड में, तो बस यहाँ पे m आ जाएगा, mv is the answer. पहला आंसर है आपका, पहला वाला ऑप्शन है m into v, that's it, ठीक है। तो आई होप आपको एक बहुत बढ़िया कंसेप्ट यहाँ से सीखने को मिला। जब भी मास वेरिएबल हो, जैसे रॉकेट प्रोपल्शन भी होता है, उसका भी एक क्वेश्चन मैं कराऊंगा आपको आगे, वहां पे भी आपको dm by dt into v ही लिखना होता है, ठीक है, क्योंकि मास चेंज हो रहा होता है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए bye bye, have a nice day.